ले जी, पाकिस्तान की पहली satellite चांद पर उतरने के लिए बिल्कुल तैयार है और उड़ान भर ली है। iCube Qamar के नाम से satellite का नेम रखा गया है। जिस तरह से भारत की तरफ से चंद्रयान थ्री जो था चांद पर उतरा था, बिल्कुल उसी तरह पाकिस्तान भी अब चांद पर उतरने के लिए बिल्कुल तैयार। सबसे पहले तो भैया पाकिस्तानी जनता के लिए ये हिस्टोरिकल मोमेंट है और क्लैपिंग होनी चाहिए। देखे भैया, अप्रिशिएट करना चाहिए। और पाकिस्तान दुनिया का पहला कंट्री होगा, देश होगा जो चांद के दूसरी अतराफ से वहां पर पहुंचेगा और तिरपन दिन लगेंगे भैया चांद पर पहुंचने के लिए। अगर हम बात की जाए तो iCube Qamar को सिर्फ पांच दिन लगेंगे, पांच दिन लगेंगे और तिरपन दिन में ये मिशन कंप्लीट होगा। तिरपन दिन के अंदर अंदर iCube Qamar pakistan की जो satellite है चांद पर उतरेगी, वहां से मवाद भी इकट्ठा करेगी। और मवाद का कितना वेट होगा हम आपको ये भी बता देते हैं। मवाद दो किलोग्राम से ज्यादा मवाद नहीं होगा और तिरपन दिन के अंदर अंदर दोबारा जमीन पर भी satellite आएगी। और ये पाकिस्तानी जनता के लिए बहुत ज्यादा तारीखी लम्हात है। और ये पहला दुनिया का कंट्री है भैया, देश है पाकिस्तान, जिसके बारे में बहुत ज्यादा बढ़ चढ़कर नेगेटिविटी फैलाई जाती है। और जिस तरह के पाकिस्तान को नाम दिए जाते हैं, भिखारी के नाम से पाकिस्तान को बोला जाता है, आज उस पाकिस्तान ने साबित कर दिया है एक अनोखा काम, जिसको बोलते हैं ना, एक अनोखा काम करके दिखाया है। ये चांद के दूसरी तरफ जाएगी पाकिस्तान की जो satellite है। और पाकिस्तान एशिया का नहीं बल्कि ऑल वर्ल्ड की अगर बात की जाए तो पहला कंट्री होगा। और ये मिशन जो है दो साल लगे हैं भैया। मोदी भगत लोग भारत के अंदर से जो नेगेटिविटी फैलाई जाती है, देखे भैया कोई भी देश हो जो अच्छा काम करता है उसको अप्रिशिएट करना चाहिए, ठीक है। दुश्मनी जो भी है वो एक साइड पर रखना चाहिए। आज जिस तरह पाकिस्तानी जनता के लिए ये तारीखी लम्हात है, प्रार्थना करनी चाहिए, दुआ करनी चाहिए पाकिस्तानी जनता को। पांच दिन लगेंगे, पांच दिन के अंदर अंदर iCube Qamar satellite जो है वो चांद पर पहुंचेगी। और तिरपन दिन, तिरपन दिन यानी कि दो माह का ये जो है वो होगा, ये पूरा satellite जो होगा वो कंप्लीट होगा दो माह में। जो iCube Qamar है वहां पर चांद पर पहुंचकर मवाद इकट्ठा करने की कोशिश भी करेगी और उसके बाद दोबारा भी जमीन पर आएगी। और ये चाइना के साथ जो मिलकर पाकिस्तान ने एक जो अपनी satellite है तैयार की है, हालांकि दो साल लगे भैया, दो साल का समय कोई छोटा समय नहीं होता, बहुत बड़ा समय होता है। और आज अगर बात की जाए तो पाकिस्तान की जो satellite है उड़ान भर ली है उन्होंने और चांद पर जाने के लिए पांच दिन का जो है पाकिस्तानी जनता को, बल्कि पाकिस्तानी जनता को नहीं भैया, ऑल वर्ल्ड जनता को जो है वो इंतजार करना पड़ेगा। भैया हम भी प्रार्थना करते हैं और दुआ करते हैं कि भैया ये कामयाब हो। देखें पाकिस्तान के बारे में जो भी नेगेटिविटी फैलाई जाती वो अलग बात है। देखें ये ये हिस्टोरिकल जो मोमेंट है ये पाकिस्तानी जनता के लिए है भैया। पाकिस्तान ये कोई छोटा मोटा काम नहीं हो रहा, पहली दफा हो रहा है ये ऑल वर्ल्ड में कि पाकिस्तान भी चांद पर पहुंच रहा है। जब चंद्रयान थ्री पहुंचा था, मिशन कंप्लीट हुआ था, तो पाकिस्तानी जनता की तरफ से भी भैया हमें मायूसी देखने को मिली थी कि भैया आखिर पाकिस्तान के लिए ये लम्हात कब आएंगे कि पाकिस्तान पर भी चांद पर जाएगा। लेकिन भैया पाकिस्तान ने तो पूरी दुनिया से ही अनोखा काम कर दिया। चांद की दूसरी तरफ देखें, चांद की दूसरी तरफ जाएंगे और वहां से तिरपन दिन तिरपन दिन का ये कंप्लीट मिशन होगा। तो भैया बहुत हिस्टोरिकल मोमेंट है पाकिस्तान के लिए। वो मोदी भगत लोग देखे, भारत के अंदर से पाकिस्तान के अगेंस्ट नेगेटिविटी फैलाई जाती है कि पाकिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात अच्छे नहीं है, चलो इनके खिलाफ हम नेगेटिविटी फैलाते हैं, अपनी हाई बढ़ाते हैं। सोशल मीडिया का काम ही ये होता है भारत के अंदर से कि भैया पाकिस्तान के अगेंस्ट नफरतें फैलाकर। आज देखे iCube Qamar के बारे में भारत के अंदर से आपको खबरें देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन भैया हम पीछे हटने वाले नहीं है। जिसको अप्रिशिएट करेंगे उसको करके हटेंगे, हमें कोई नहीं रोक सकेगा। वो मोदी भगत लोग जो हमारी वीडियोस के नीचे आकर कमेंट्स करते हैं कि आप हर वीडियो पाकिस्तान के अगेंस्ट, पाकिस्तान की तारीखों तारीफों के पुल क्यों बांध, भैया मुझे बता दे, अब iCube Qamar जो पाकिस्तान की दुनिया की पहली satellite बोलूंगा भैया, देखे चांद की दूसरी तरफ अभी तक कोई देश नहीं पहुंचा जहां पर पाकिस्तान पहुंच रहा है। तो पाकिस्तान अनोखा काम कर रहा है तो यहां पर तारीफ तो करनी बनती है ना। मोदी भगत लोग अब मुझे बता दे, चंद्रयान थ्री के बाद ये बातें भारत के अंदर से की जा रही थी कि भैया हमने चंद्रयान थ्री के मिशन के लिए जितना पैसा लगा दिया है पाकिस्तान का कर्जा उतार, उतर जाएगा। तो भैया आप बता दें कि पाकिस्तान ने कितना पैसा लगा दिया। यह तो भैया पाकिस्तानी जनता जो है वो नीचे कमेंट्स करके बताएगी क्या पाकिस्तान ने दो साल लगाए हैं, ठीक है, इस मिशन को कंप्लीट करने के लिए, और पाकिस्तान का कितना पैसा लगा होगा। आप बताएं पाकिस्तानी जनता भी, मोदी भगत लोग जो बार बार पैसों की बात करते हैं, ले पाकिस्तान ने दुनिया का ही अनोखा काम कर दिया। चांद की दूसरी तरफ घूमेंगे, कितने दिन घूमेंगे? 53 डेज, यानी कि दो माह का समय। और ये कोई छोटा मिशन नहीं है। और आज पाकिस्तानी जनता के लिए ये बिल्कुल प्राउड मोमेंट है, प्राउड मोमेंट है। और भैया अप्रिशिएट अप्रिशिएट करते हैं भैया। दो साल का समय लगा है इस दिन का इंतजार करते करते। पाकिस्तान की आधी जनता को तो पता भी नहीं था कि भैया आ, क्या हम भी चांद पर पहुंच पाएंगे। बिल्कुल भैया, आपके पास भी वो लम्हात आ चुके हैं, वो समय आ चुका है, वो दिन आ चुका है कि पाकिस्तानी जनता भी अब कह सकती है कि भैया पाकिस्तान का फ्लैग भी चांद पर लग चुका है। चांद पर नहीं, ये चांद के दूसरे कोने पर लगा भैया। भैया हमें तो दिल से खुशी हुई है, ठीक है, पाकिस्तानी जनता के लिए प्राउड मोमेंट है भैया। देखें, जो देश अच्छा करके दिखाता है उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। ये नहीं है कि पाकिस्तान के खिलाफ नफरतें फैलाना शुरू कर दे कि ये नहीं होगा वो नहीं होगा। आप पाकिस्तान के जरा मीडिया को उठाकर देखें, iCube Qamar, चलो पाकिस्तान के मीडिया को आप एक साइड पे रख दें, आप चाइना के मीडिया को उठाकर देख लें, ऑल वर्ल्ड के मीडिया को, बीबीसी को उठाकर देख लें, iCube Qamar की बातें हो रही हैं भैया। ये पाकिस्तान की satellite का नेम रखा है iCube Qamar, और वर्ल्ड के ऊपर गुण गाने जा रहे हैं iCube Qamar के, क्योंकि भैया पाकिस्तान जो देश है वो चांद के दूसरी तरफ, जहां पर अभी तक कोई देश नहीं पहुंचा भैया, यहां तक अमेरिका, रशिया अभी तक कोई भी नहीं वहां पर पहुंचा, चाइना भी वहां पर नहीं पहुंचा, जहां पर पाकिस्तान की satellite पहुंच रही है। और पांच दिन लगेंगे भैया चांद पर पहुंचने के लिए, और पहुंचने के बाद तिरपन दिन टोटल होंगे मिशन को कंप्लीट करने के लिए। और दो किलो से ज्यादा, यानी कि दो किलो जो है वो ज्यादा वजन नहीं उठा पाएंगे, जहां से चांद से जो मवाद इकट्ठा करना होता है और उसके बाद जमीन पर लेकर आना होता है, दो किलो से ज्यादा हमें जो मालूमात मिली है, दो किलो से ज्यादा वजन नहीं उठा पाएंगे। तो भैया वेरी प्राउड मोमेंट है, प्राउड मोमेंट है पाकिस्तानी जनता। भैया आप तो वीडियो को लाइक कर देना, मोदी भगत लोग तो लाइक नहीं करेंगे क्योंकि आज उनके अंदर जलन हो रही होगी कि भैया ये क्यों वीडियोस बना रहे। भैया मैं तो वीडियोस बनाएगा, जो देश अच्छा करेगा उसके लिए हम वीडियोस बनाएगा। देखो cricket के रिलेटेड हम बहुत ज्यादा वीडियोस बनाते हैं, ठीक है। पाकिस्तान अच्छा खेलता है, अप्रिशिएट करते हैं, भारत अच्छा खेलता है, भारत को, यानी कि हमारा काम है भैया भारतीय जनता और पाकिस्तानी जनता के दरमियान आपस में मोहब्बत पैदा करना। हम यहाँ पर नेगेटिविटी नहीं फैलाने के लिए आए भैया। आज पाक भैया हमें तो दिल से यहाँ से खुशी हुई है भैया। अगर किसी को तकलीफ होती है तो हो जाए, लेकिन हमें तो यहां से, यहां से दिल से खुशी हुई है कि आखिरकार पाकिस्तान भैया एशियन कंट्री है ना, हमें भी प्राउड फील होना चाहिए ना कि एशियन कंट्री वो अनोखा काम कर रहा है जो आज तक यूरोप भी नहीं कर पाया, ठीक है ना। चांद पर तो देश पहुंचे हैं ना, तीन देश पहुंचे हैं, ठीक है, चार देश पहुंचे हैं, लेकिन पाकिस्तान दुनिया का वो वाहिद देश होगा जो चांद के, आप कह रहे हैं कि भैया ये बार बार एक ही बात कर रहा भैया जब काम ही इस तरह का हो रहा है, काम ही अनोखा किया जा रहा है, तो बार बार ही उसी बात को किया जाएगा ना। तो भैया एक बार फिर क्लैपिंग होनी चाहिए पाकिस्तान के iCube Qamar satellite के लिए, जो कि चांद के लिए बिल्कुल रवाना हो चुकी है। और आज से पांच दिन के बाद पाकिस्तान की जो satellite है चांद पर पहुंच जाएगी और तिरपन दिन का ये कंप्लीट होगा टूर। टूर ही बोलेंगे ना भैया, चांद पर पहुंचना, वहां से मवाद इकट्ठा करना और फिर दोबारा जमीन पर आ जाना। तो भैया ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आप लोगों ने अपना रखना ख्याल और हमें देनी इजाजत। Good bye.